चीन अब आसमान में चांद लगाने की योजना बना रहा है। ये खबर सुनकर आपको हैरानी हो रही होगी, लेकिन चीन 2020 तक अपने तीन आर्टिफिशियल चांद लॉन्च करेगा। ये आर्टिफिशियल चांद शीशे के होंगे और सूर्य से रिफ्लेक्ट होकर रोशनी देंगे। इन तीनों ऑर्बिट को 360 डिग्री की क्लास में रखा जाएगा, जिससे 24 घंटे तक रोशनी मिलेगी। Tianfu system science research institute के हेड वू चेन फेंग ने कहा कि इसकी रोशनी इतनी होगी कि स्ट्रीट लाइट की जरूरत नहीं होगी, उसके बिना ही काफी रोशनी पड़ेगी। वू के मुताबिक आर्टिफिशियल मून से 80 किलोमीटर के इलाके में रोशनी हो सकेगी। ये पूछे जाने पर कि योजना कुछ असंभव सी लगती है, वू ने कहा कि तकनीक पर सालों से काम हो रहा है और अब तो ये प्रोजेक्ट खत्म भी होने वाला है। यह पहली बार नहीं है कि जब इंसान ने रोशनी देने वाले किसी ऑब्जेक्ट को आकाश में भेजा हो। नब्बे के दशक में रूस ने काफी कोशिश की थी, लेकिन वो प्रोजेक्ट फेल हो गया था।
For more information, log on to www.glibs.in.